वीडिस आप सब का स्वागत है मेरे चैनल में उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे आपके साथ मैं फिर एक नया वीडियो लेकर आ चुका हूँ यह आप बोल सकते हो चैनपूर का सिकेंड पार्ट ही है एक भाई था मेरे वीडियो में कमेंट कर रहा था कि चैनपूर का और एक पार्ट लेकर आए तो आज मैं आज चुका हूँ स्री नगर बोलते हैं यह एरिया को और यह जो आप पूल देख पार यह स्री नगर पूल के नाम से जाना जाता है तो यह जगा काफी जादा ही पिक्निक स्पॉर्ट के लिए भी फेमस है और अभी खैर नवेंबर का मेना चल रहा है दिसंबर और जनवरी से तो फिर पिक्निक स्टार्ट होगा तो मैंने तुझा क्यों यह कवर किया जाए यहां के लोगों के लिए तो यह आम बात है मतलब सब जानते ही है बट मैं दूर वालों के लिए बोल रहा हूं कि किनी को रहता है कि कई दूल-दूल से आए तो चैनपूर से आप आईएगा तो मैं टीटेल्स दे दूने हैं पर जैसे यह नदी आप देख पा रहे हैं मैंने अपको अगर आपने मेरा पिछले वीडियो देखा होगा तो मैंने अपना गाउं का सीन दिखा दा और यही जो नदी है संख नदी यह हम लोगे गाउं को क्रॉस करते वे जारी है ऐसा है कुछ सीन यहां पर और जरूर से यहां आपको चैनपूर से अलबर्टिक का चॉक से टर्न लेना पड़ेगा और ठीक बारवे स्कूल को क्रॉस करते वे आपको सीधा आगे जाना पड़ेगा और ठीक 15 मिनिट बाद सेम रास्ता में जाते वे आपको स्री नगरवाला पिल मिल जाएगा तो दोस्तो यह पिकनिक स्पोर्ट हमें तो बहुत अच्छा लगा उमीद करता हूँ आपको भी अच्छा लगा होगा और अभी मैं आपको नेक्स्ट प्लेस जो लेके चलता हूँ यही से थोड़ा दूर में ही है जिसको नौगे डैम बोलते हैं नौगे जो एरिया है वही पर वो डैम है चैनपूर के लिए वह फेमस है इन्हीं बाहरी लोगों के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ जिनको अगर नहीं पता हो तो वह एक बार जरूर देखे कि यहां पर भी घूमने वाला प्लेस है बहुत अच्छे अच्छे जगा है तो नेक्स पॉइंट हम लो अच्छा नजारा है अभी और यह हम बातो बातो मेरामपूर पहुच चुके हैं यहां से हम लोगो राइट लेना पड़ेगा और कुछ तूर आगे में आपको वो डैम मिलेगा तो चलते हैं आगे आप नजारा देखे और इंजॉय करिए तो दोस्तो आखिर कार कुछ देर बाद ही हम लोग पहुच चुके हैं जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं यह डैम का चड़हान है तो अभी मैं अब दुधर लेके चलता हूँ अब दूस्तो कि आप सामने का नजारा दीर सते हैं पुरा चड़हान कैसा है तो अगर आपको पानी मिलेगा जलिए मैं आपको लेके चलता हूँ लेकर नजारा दिख़ता हूं देखता हूं रहा का हुझ पर पहुंचया हं जांगी सामने दिक सकते हैं अगहां के उप् जादा सुन्दर में जारा आपको दिख रहा होगा और खाफी तेज हवा भी चल रही है तो यहां जो पूरा एरिया है पूरा एप्रोक्स थ्री पार्ट में तो पूरा ही जंगल से खिरा हुए डैम और एक साइड बस ओपेन है जहां सब दो चड़के आए यहां मेरे को आके बहुत ही जादा अच्छा लग रहा है और बहुत ही वर्ट इट लग रहा है क्योंकि यहां यह जब प्लेस है कावर किया मैंने कभी-कभी खुद को भी बहुत जादा इंज्वाइमेंट करना चाहिए मतलब और वेबों के साथ शेयर करना चाहिए क्यासा इ फिर शांपने से बहले निकल जाएए वो बेटर रहेगा क्योंकि थोड़ा सा यह जादा आपसाइड पड़ता है और वाकी एरिया बहुत है और सामने निचे दर लोग खीतियों करते हैं बहल बहल चराते हैं बहल बदकरी अपना लोग आपको मिलेंगे ही और कुदी जाद हैं टाइम स्पेंट करके उमीद करते हैं आपको भी अच्छा लगा होगा वीडियो और अगर अच्छा लगा है तो कीप लबिंग, कीप सपोर्टिंग, थैंक यू